हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंग्लिश एडवांटेज की Online Classes में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको Mock Test सॉल्व करवाऊंगा SSC CHSL exam के लिए, जो कि जनवरी में होगा 2017 में। और ये वीडियो, इंग्लिश, ये वीडियो हिंदी में रहेगा और इसका इंग्लिश वर्जन भी आप देख पाएंगे इसी चैनल पर, इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर। तो इस Mock Test में 25 क्वेश्चंस हैं और सारे सेक्शन कवर किए हैं। सारे सेक्शन मींस इंग्लिश के सारे, सारे सेक्शंस, सारे क्वेश्चंस कवर किए हैं। 25 क्वेश्चंस हैं और इसको मैं आपको सॉल्व करवाऊंगा, लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले आपको खुद को इसको सॉल्व करना है। 25 क्वेश्चंस को एक कॉपी और एक पेन ले लें और इसमें अपना आंसर आप लगाते जाएं, इसको टिक मार्क करते जाएं। और यदि आपका आंसर मेरे आंसर से मैच करता है तो अपना एक नंबर आपको देना है और अदरवाइज आपको माइनस मार्किंग करनी है पॉइंट टू फाइव, एग्जाम के अकॉर्डिंग। और जो भी आपका फाइनल स्कोर बनता है उसको आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजिए। और एक इसमें टेस्ट क्वेश्चन भी है जो कि स्टूडेंट को सॉल्व करना है और उसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के भेजना है, उसको उस पर मैं अपना अपना फीडबैक आपको दूंगा। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं। आ, लेकिन शुरुआत करने से पहले आ, यहाँ पर मैं एक आपको आ, बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। ये Mock Test सीरीज हमने लॉन्च की है आपके SSC एग्जाम के लिए, सीएचएसएल एग्जाम के लिए। इसको आप दोनों मीडियम में ले सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश मीडियम में। ठीक है, और इसमें आपके सारे सब्जेक्ट कवर होंगे, लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित है। और इसको हमने बनाया है सिलेक्शन के लिए। इसका पर्पज है कि स्टूडेंट्स का सिलेक्शन हो। और इसका जो इंडिविजुअल प्राइस है वो थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ है। इसको आप इस साइट से ले सकते हैं, test dot English advantage dot in. इस, इसको आपको टाइप करना पड़ेगा गूगल पर और आप सीधे साइट पर चले जाएंगे, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। और इस वीडियो में भी आपको चार या पांच बार यहाँ पर आपको लिंक मिलेगी। ये राइट हैंड साइड टॉप पे आपको इसकी लिंक आएगी, उस लिंक पर क्लिक करके भी आप डायरेक्ट साइट पर आप पहुँच सकते हैं और आपको टाइप नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन यहाँ पर मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि यदि आप अच्छी प्रैक्टिस करना चाहते हैं और आप डेफिनेटली सिलेक्शन लेना चाहते हैं इस एग्जाम में, तो मैं आपको ये कॉम्बो पैक सजेस्ट करूंगा, क्योंकि इसमें सारे सेक्शनल टेस्ट आपके कवर हो जाएंगे और सारे टॉपिक वाइज जो टेस्ट हैं सारे सब्जेक्ट्स के वो भी इसमें कवर हो जाएंगे लेटेस्ट पैटर्न पर आधारित। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि ये सिक्स नाइन्टी नाइन रुपीज़ का ये कॉम्बो पैक लें आप और इसके थ्रू आप प्रैक्टिस करें, तो डेफिनेटली बहुत अच्छा आपको कॉन्फिडेंस आएगा और बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी और डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी। तो थोड़ा सा मैं और बता देता हूं आपको कि इसमें सारे सारे सब्जेक्ट्स आपके जो होते हैं, सारे टॉपिक्स इसमें कवर हैं इस Mock Test सीरीज में। Quant, reasoning, general awareness, English and computer, topic wise इसमें टेस्ट हैं, फुल लेंथ टेस्ट हैं। ठीक है, सभी तरीके के टेस्ट हैं। इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में ही इसमें क्वेश्चन रहते हैं और ये एक साल के लिए वैलिड है और लेटेस्ट पैटर्न पर ये आधारित है। पूरा आपको सपोर्ट मिलेगा। ये इसमें हेल्पलाइन नंबर है, फ़ोन नंबर है, यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो तुरंत कॉल करें आप। ठीक है, ईमेल आईडी भी इसमें दिया हुआ है, तो आपको पूरा सपोर्ट इसमें मिलेगा और इसके थ्रू आप प्रैक्टिस करें, डेफिनेटली आपको सफलता मिलेगी।
तो चलिए शुरुआत करते हैं। रियल जो Mock Test है, आप तैयार हो जाएं, कॉपी और पेन ले लें और अपने आंसर आप लिखते जाएं जो भी आपके आंसर आ रहे हैं। और फाइनली आपका जितना भी स्कोर बनता है वो पूरी ईमानदारी के साथ आपको ऐड करना है और मुझे भेजना है। उस पर मैं अपना फीडबैक दूंगा और इससे आपको भी कॉन्फिडेंस आएगा। जब आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे खुद तो आपको भी काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा और आपकी प्रिपरेशन काफ़ी सॉलिड होगी। और ये रियल क्वेश्चंस हैं, इसी तरीके के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे, आपका जो पेपर होगा CHSL का, ठीक है। तो ये स्पॉटिंग एरर का पार्ट वन है। पार्ट वन आप देख सकते हैं यहाँ पर स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चंस हैं, इसमें पांच क्वेश्चंस होंगे और बाकी फिर दूसरे सेक्शंस के क्वेश्चन इसमें आ जाएंगे। Supposing if it rains what shall we do, ठीक है। तो इस आपके जो स्पॉटिंग एरर के क्वेश्चन आएंगे CHSL में, उसमें चार पार्ट होंगे, जैसे आप देख सकते हैं ए बी सी डी, और डी वाला जो पार्ट है वो नो एरर का पार्ट है, ठीक है। यदि क्वेश्चन पूरी तरीके से सही है आपको लगता है तो आप डी लगाएं, जो कि नो एरर का सेक्शन होता है। और बैंकिंग में पांच इसमें पार्ट होते हैं, एक ई वाला सेक्शन भी होता है इसमें, ठीक है। तो इस वाले क्वेश्चन में, क्वेश्चन नंबर फाइव में सपोजिंग और इफ दोनों साथ में नहीं आएंगे क्योंकि दोनों का मतलब एक ही होता है, दोनों कंडीशन या शर्त के लिए यूज होते हैं। तो यहां से आप इफ अगर हटा दें तो क्वेश्चन सही हो जाएगा। वैसे तो दोनों में से कोई सा भी आप हटा सकते हैं, सही माना जाएगा, लेकिन सपोजिंग आप बोलें तो ज़्यादा अप्रोप्रिएट लगेगा वो। Supposing it rains what shall we do, ठीक है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा वो होगा ए। क्वेश्चन नंबर वन का जो आंसर होगा वो होगा ए। तो यदि आपका आंसर ए है तो आप एक नंबर दीजिए, अदरवाइज आप माइनस मार्किंग करके उसमें अपना पूरा आपका जो स्कोर है उसको आप ऐड करें। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर टू, ये है क्वेश्चन नंबर टू, इसको आराम से पढ़ें पूरा और इसका आंसर दें आप। The the captain along with his team are practicing very hard for the forthcoming match. मतलब कैप्टन अपनी टीम के साथ आने वाले जो मैच है उसकी तैयारी कर रहे हैं। इसको आप पूरा पढ़ें और इसका आंसर दें। इस वीडियो को चाहें तो आप पॉज कर दें और इसका अपना आंसर दें आप, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड्स में आपको इसका आंसर देना है, ट्वेंटी सेकेंड से ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो होगा बी। इसमें आर की जगह इज आएगा क्योंकि जब मेन जो सब्जेक्ट होता है उसके साथ हम ये वाले जो वर्ड यूज करते हैं along with, in addition to, besides, with और एज वेल एज, जब इस तरह के वर्ड्स हम मेन सब्जेक्ट के साथ यूज करते हैं तो जो वर्ब आती है, हेल्पिंग वर्ब, वो प्राइमरी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आती है, ठीक है। तो प्राइमरी सब्जेक्ट यहाँ पर कैप्टन है, टीम नहीं है, कैप्टन है, तो प्राइमरी सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर वर्ब आएगी और यहाँ पर वर्ब आएगी आर के स्थान पर इज इसमें होगा और इस क्वेश्चन नंबर टू का आपका आंसर होगा बी, ठीक है। तो इसको आप लिखते जाएं अपने मार्क्स को। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। It was him who came running into the classroom. तो इसको आप पूरा पढ़ें आराम से, वीडियो को पॉज करें और इसको आप सॉल्व करें, इसका क्या आंसर है। अब मैं आपको इसका आंसर बता रहा हूं। इसका आंसर होगा ये हिम की जगह यहां पर आएगा ही, क्योंकि इज एम आर के बाद जब प्रोनाउन आता है तो वो सब्जेक्टिव केस में नहीं आता, वो ऑब्जेक्टिव केस में आता है।
सॉरी ऑब्जेक्टिव केस में नहीं आता, सब्जेक्टिव केस में आता है। ऑब्जेक्टिव केस में तो लिखा हुआ है ये ऑलरेडी, लेकिन यहाँ पर ये सब्जेक्टिव केस में आएगा। तो यहाँ पर वॉज हिम की जगह आप यहाँ पर बोलेंगे he, it was he, it was I, it was they, इस तरीके से आप बोलेंगे इसमें, ठीक है। ये हेल्पिंग वर्ब के बाद यहाँ पर, तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री का आपका जो आंसर होगा वो होगा ए। तो यदि आपका आंसर ए है तो एक नंबर दीजिए, अदरवाइज पॉइंट टू फाइव की आप माइनस मार्किंग करिए, जिस तरीके से एग्जाम में होती है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, द कैपिटल ऑफ यमन। यमन एक देश का नाम है और उसकी कैपिटल के बारे में बताया है यहाँ पर। The capital of Yemen is situating 2190 metres above the sea level. मतलब जो राजधानी है यमन की वो 2190 मीटर ऊपर है सी लेवल से। तो इसमें हम एक यूनिवर्सल ट्रुथ की बात कर रहे हैं इस क्वेश्चन में, ठीक है। अगर मैं आईएनजी फॉर्म यहाँ पर लगाऊँगा तो इसका मतलब तो ये हो जाएगा कि कुछ समय के लिए वो राजधानी है और बाकी समय के लिए नहीं है। जबकि यहाँ पर हम एक, एक पोजीशन की बात कर रहे हैं, एक यूनिवर्सल ट्रुथ की बात कर रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर हम इसको प्रेजेंट सिंपल टेंस में बोलेंगे। ये पैसिव वॉइस है, तो पैसिव वॉइस में यहाँ पर इज एम आर के बाद यहाँ पर हम वी थ्री लगाएँगे। यहाँ पर वी थ्री का आपको यूज करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप यहाँ पर बोलेंगे is situated, the capital of Yemen is situated 2190 metres above the sea level, ठीक है। तो ये पार्ट इसमें गलत है और बी इसमें आपका आंसर होगा। Question number four, your answer is B. चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं और मुझे उम्मीद है आपको ये सारे समझ में आ रहे होंगे और आप इसको सॉल्व कर रहे होंगे ईमानदारी से, और इससे डेफिनेटली बहुत ही कॉन्फिडेंस आएगा आपको अपने एग्जाम से पहले। क्वेश्चन नंबर फाइव, ये पूरा पढ़ें आप, इसका आंसर देखें। He and his brother were two years senior than me and my friend. मतलब उसका और उसका भाई मेरे और मेरे फ्रेंड से दो साल सीनियर थे कॉलेज में। तो यहाँ पर आपका आंसर होगा सीनियर के बाद यहाँ पर देन नहीं आएगा, सीनियर के बाद आएगा टू, और क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर जो होगा वो होगा बी, ये बी इसका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर फाइव का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर, देखिए ये पाँच क्वेश्चन हो गए आपके स्पॉटिंग एरर के। अब आ गया पार्ट टू। तो पार्ट टू में आपसे फिलर्स के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। ये ब्लू कलर में जो दिया हुआ है ये क्वेश्चन है और रेड कलर में जो दिए हैं वो दिए हुए हैं वो आपके ऑप्शंस हैं। तो इसमें से आपको पिक करना है एक भी, और इसको आप पढ़ें। For a child a blow self esteem is a terrible thing. मतलब एक बच्चे के लिए जो सेल्फ एस्टीम होती है, जो सेल्फ रिस्पेक्ट होता है, जो आत्मसम्मान होता है, उसको अगर चोट लगे तो एक बहुत बुरी चीज होती है वो एक, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये प्रपोजिशंस दिए हैं इसमें of, with, to and on. तो इसमें से एक आपको पिक करना है। For a child a blow of, a blow with, a blow to और ब्लो ऑन। तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, काफी ट्रिकी है ये, सी आपका सही आंसर होगा। ब्लो के बाद हम टू लगाएँगे यहाँ पर, a blow To self esteem is a terrible thing. C answer होगा। पार्ट टू का क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका आंसर होगा सी। क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। ब्लू कलर में क्वेश्चन लिखा हुआ है, रेड कलर में आपका आंसर दिया हुआ है। The Greenland ice sheet is at the rate of about 12 cubic miles a year. मतलब ग्रीनलैंड की जो आइस शीट है वो 12 क्यूबिक मीटर पर ईयर के हिसाब से पिघल रही है। ठीक है, तो इसमें आपके ऑप्शंस हैं melting, smelting, freezing and condensing. तो कंडेंसिंग का मतलब तो होता है कि किसी तरल पदार्थ जो होता है लिक्विड, वो सॉलिड में जब चेंज हो जाता है तो उसको हम कंडेंस बोलते हैं। फ्रीज का मतलब भी जमना होता है। स्मेल्टिंग हम धातु के पिघलने के लिए यूज करते हैं। तो यहां पर आपका आंसर होगा ए, मेल्टिंग। चूंकि हम आइस के पिघलने की <coughs> बात कर रहे हैं तो यहां पर आपका आंसर होगा ए, मेल्टिंग। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके कंप्लीट हो गए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, the principal called explanation from the clerks. इसमें आपको दो ऑप्शन चूज करने हैं, मतलब एक ही फिलअप के अंदर, फिलअप एक ही है, क्वेश्चन एक ही है, लेकिन आपको दो इसमें चूज करने हैं। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस भी डेफिनेटली आ सकते हैं। ये एक लेटेस्ट पैटर्न है, इस तरह के क्वेश्चंस डेफिनेटली पूछे जाएंगे जिसमें ऑप्शंस में आपको दो आंसर दिए होंगे। तो इस सेंटेंस का मतलब क्या है? इस सेंटेंस का मतलब है कि प्रिंसिपल ने clerk जो लोग थे उनसे एक एक्सप्लेनेशन मांगा, उनसे एक स्पष्टीकरण मांगा कि ये जो गलती हुई है इसकी आप सफाई दीजिए, इसको आप एक्सप्लेन करिए। तो यहां पर देखिए चूंकि एक्सप्लेन लगा है, बॉबिल साउंड आ रही है, तो यहां पर हम एन लगाएंगे और यहां पर हम कॉल्ड के साथ क्या लगाएंगे यहां पर, तो कॉल्ड के साथ हम यहां पर लगाएंगे फॉर, क्योंकि कॉल्ड फॉर का मतलब होता है मांगना। ठीक है, तो वो ही हम यहां पर बोल रहे हैं कि प्रिंसिपल ने clerk से एक्सप्लेनेशन मांगा। तो यहां पर ये वाला ऑप्शन आपका सही होगा इसमें बी, क्योंकि इसमें फॉर आ गया, कॉल्ड फॉर, और एक्सप्लेनेशन के साथ एन लग गया इसमें, तो ये वाला जो ऑप्शन है ये आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर होगा बी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। The crowd gave the victorious team a tumultuous welcome. Tumultuous का मतलब होता है नॉइजी, काफी नॉइज के साथ उन्होंने वेलकम किया क्राउड ने। विक्टोरियस टीम का, जो विक्टोरियस टीम था, टीम थी उसका काफ़ी अच्छा वेलकम किया। तो यहाँ पर जो जब हम वेलकम करते हैं किसी विक्टोरियस टीम का, तो जो क्राउड होती है वो बहुत ज़्यादा खुश होती है, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होती है। ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर जो सही वर्ड होगा आपका वो होगा जुबिलेंट, क्योंकि हैप्पी का मतलब तो एक सामान्य सी खुशी है, लेकिन जब आप एक्साइटेड होते हैं, बहुत ज़्यादा खुशी होते हैं, जैसे टीम जीतती है, वनडे मैच दे, देखा, वनडे मैच जीता या आपका वर्ल्ड कप जीता, तो उस समय जो सिचुएशन होती है वो ओवर एक्साइटमेंट की होती है, तो उसको हम बोलते हैं जुबिलेंट या जुबिलेंस।
तो यहाँ पर आपका ये जुबिलेंट जो है ये एडजेक्टिव फॉर्म है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका ये वाला आंसर आपका सही होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन का आंसर होगा ए। एरोगेंट का मतलब घमंडी होता है, एंग्री का मतलब गुस्से में, हैप्पी मतलब खुश, और जुबिलेंट का मतलब बहुत ज़्यादा खुश, अति उत्साहित, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का हो गया आपका। और क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं। It is our duty to get the truth, मतलब ये हमारा कर्तव्य है कि हम सच्चाई तक पहुंचें या सच्चाई का पता लगाएँ। तो यहाँ पर सच्चाई का पता लगाएँ, किसी चीज का पता लगाने के लिए आप बोलते हैं गेट एट द ट्रुथ। तो यहाँ पर आपका आंसर डी होगा, ठीक है। गेट इनटू का मतलब होता है किसी सिचुएशन में पहुँच जाना, गेट ओवर का मतलब कंट्रोल होता है, गेट ऑन के बाद लेकिन टू आता है, गेट ऑन टू मतलब किसी जगह पहुँचना, ठीक है। तो गेट ऑन का तो सेंस नहीं बनेगा, और गेट एट यहाँ पर सही रहेगा, और गेट टू भी यहाँ पर बोल सकते हैं, गेट टू द ट्रुथ मतलब सच्चाई तक पहुँचना। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका आंसर इसमें होगा, क्वेश्चन नंबर टेन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन तक आपका हो गया, और अब ये आपका ये शुरू हो गया पार्ट थ्री। इसमें आपके सिनोनिम्स पूछे जाएँगे जो बेस्ट एक्सप्रेस वर्ड होते हैं, ठीक है, जिसका मीनिंग एकदम सिमिलर होता है। जैसे यहाँ पर डिफर एक वर्ड दिया हुआ है, तो डिफर का क्या मीनिंग है, इंडिफरेंट, डिफाई, पोस्टपोन और डिफर, ठीक है। तो इसमें इंडिफरेंट का मतलब तो होता है कि उत्साहहीन या जो किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं ले रहा उसको हम इंडिफरेंट बोलते हैं। डिफाई का मतलब चैलेंज करना होता है, पोस्टपोन का मतलब टालना होता है, और डिफर का मतलब अंतर होना होता है। तो डिफर का मतलब यहाँ पर जो आंसर होगा वो आपका आंसर होगा सी, क्योंकि डिफरमेंट और पोस्टपोनमेंट एक ही चीज़ होती है। पोस्टपोन करना किसी चीज़ को, डिफर करना एक ही चीज़ होती है। तो सिनोनिम में इसका आंसर होगा आपका सी। क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका आंसर होगा सी। रैम्पेंट का मतलब क्या है? रैम्पेंट जो चीज़ सब जगह फैली हुई है उसको हम बोलते हैं रैम्पेंट, ठीक है। तो यहाँ पर हम सिनोनिम्स के आंसर बता रहे हैं, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा ए, वाइड स्प्रेड, ठीक है। रेटिफाई का मतलब होता है अप्रूव करना किसी चीज़ को, अपना कंसेंट देना, अपनी सहमति देना और उसको अप्रूव करना। कन्फाइंड का मतलब सीमित होता है, तो ये कन्फाइंड जो होगा ये आपका अपोजिट होगा रैम्पेंट का, और ड्रास्टिक का मतलब बहुत ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर आपका आंसर ए होगा इसमें रैम्पेंट में। अबेंडन का क्या मतलब है? चेरिश, कीप, इनलार्ज का मतलब बड़ा करना, सिंपल वर्ड है। फॉरसेक इसमें आपका आंसर होगा, क्योंकि अबेंडन का मतलब भी छोड़ना होता है और त्यागना होता है, और फॉरसेक का मतलब भी त्यागना होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं। प्रोक्रेस्टिनेट, प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब होता है आपका, इसमें आप लगाएँ, आप पढ़ें, पहले आप खुद लगाएँ आंसर इसका, फिर मैं आपको इसका आंसर बता दूँगा।
ठीक है, इसका आंसर होगा बी, क्योंकि प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब होता है डिले। क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं, कैप्रीसियस। कैप्रीसियस में देखिए सारे एफ वाले ऑप्शन दिए हैं। तो फिकल का मतलब होता है अनस्टेबल, फ्रेजाइल का मतलब होता है ब्रेकेबल, जो चीज़ टूट सकती है, फीबल का मतलब होता है कमजोर, और फ्रिवोलस का मतलब होता है सिली या सेंसलेस। तो कैप्रीसियस का यहाँ पर मतलब होगा फिकल। ठीक है, जो अपना इरादा और जो अपना मत बदलता रहता है, जो अनस्टेबल है, उसको हम बोलते हैं फिकल। और कैप्रीसियस का मतलब भी वही होता है, मनमौजी या विम्सिकल भी बोलते हैं इसको। तो क्वेश्चन नंबर 15 का आपका आंसर होगा ए। पार्ट 4 आपका शुरू हो गया। पार्ट 4 में हम एंटोनिम करेंगे। एंटोनिम में आपको उल्टा अपोजिट वर्ड बताना है, जैसे बैरन है, ठीक है, बैरन का मतलब होता है अनप्रोडक्टिव। तो अनप्रोडक्टिव दिया है, लेकिन ये अनप्रोडक्टिव क्या होगा, सिनोनिम होगा इसका। एंटोनिम होगा इसका फर्टाइल, क्योंकि फर्टाइल का मतलब होता है आपका प्रोडक्टिव। तो क्वेश्चन नंबर 16 का आपका आंसर होगा ए। ठीक है, बेलफुल का मतलब हार्मफुल होता है, ब्रॉड का मतलब चौड़ा होता है। तो मैं सारे आपको मीनिंग भी बता रहा हूं ताकि आपकी वोकेबलरी भी स्ट्रांग हो जाए। वर्च्यू का मतलब होता है सद्गुण और वाइस का मतलब होता है अवगुण। तो ए इसमें आंसर होगा। ऑफेंस का मतलब होता है कोई, कोई छोटा सा गलत काम करना, उसको हम बोलते हैं ऑफेंस। फेलियर और फॉल्ट, ये वर्ड यहाँ पर नहीं आएंगे। वर्च्यू मतलब सद्गुण और वाइस मतलब अवगुण। तो ए यहाँ पर आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 18, डोलफुल। डोलफुल का मतलब डिजेक्टेड होता है, यानी दुखी या हताश, उसको हम बोलते हैं डोलफुल। तो इसमें आपका आंसर होगा, चूंकि हम एंटोनिम देख रहे हैं, आंसर होगा आपका ए, यानी हैप्पी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 19, अ, देखते हैं, टेंटेटिव। टेंटेटिव जैसे डेट आती है किसी एग्जाम की, तो वो टेंटेटिव का मतलब होता है प्रोविजनल। तो सी इसमें प्रोविजनल दिया है, लेकिन प्रोविजनल क्या होगा इसका, सिनोनिम होगा। तो यहां हम देख रहे हैं एंटोनिम, तो टेंटेटिव का जो एंटोनिम होता है वो होता है फाइनल। तो ए इसमें आपका आंसर होगा। टेनेसियस का मतलब होता है दृढ़ निश्चयी, तो उसका तो कोई सेंस नहीं बनेगा इसमें। और देखिए फाइनल और परमानेंट दो अलग-अलग चीज़ें हैं, परमानेंट अलग सेंस में यूज होता है। डेट्स के सेंस में, आ, हम टेंटेटिव को यूज करते हैं, और एक होती है प्रोविजनल डेट और एक होता है फाइनल डेट। तो इसमें परमानेंट वर्ड नहीं आएगा, वो अलग कॉन्टेक्स्ट में अलग सेंस में यूज होता है। फाइनल वर्ड इसमें आपका आंसर होगा। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ का आपका आंसर होगा इसमें ए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटियथ देखते हैं। कर्टेल का मतलब होता है किसी चीज़ को छोटा करना। जैसे आपने कोई ऐसे लिखा है या आपने कोई लेटर लिखा है, 100 वर्ड में लिखा है तो उसको 40 वर्ड में कर दिया आपने, मतलब उसको छोटा कर दिया आपने।
तो जिसको आप छोटा नहीं करेंगे उसको आप इनलार्ज करेंगे, तो इसलिए यहाँ पर आपका जो आंसर होगा कर्टेल का जो एंटोनिम होगा वो होगा बी। डिविएट का मतलब होता है अपने पथ से भटक जाना, उसको हम बोलते हैं डिविएट या डिविएशन, ठीक है। नलीफाई का मतलब होता है कैंसिल करना और शॉर्टन का मतलब होता है छोटा करना, तो शॉर्टन जो होगा वो इसका सिनोनिम होगा, लेकिन यहाँ पर हम एंटोनिम देख रहे हैं तो कटोल, कर्टेल का जो एंटोनिम होगा वो होगा आपका बी, आपका एंटोनिम होगा इनलार्ज। पार्ट फाइव आपका शुरू हो गया। पार्ट फाइव में इडियम्स और फ्रेजेस, इसमें इंक्लूड किए हैं। To look down one's nose, एक लुक डाउन अपॉन भी होता है, इसका मतलब है कि किसी की, किसी को इंफीरियर मानना या नफरत की नज़र से देखना, तो इसमें आपका ए इसमें आपका आंसर होगा। Question number twenty first, twenty first देखिए ये वाला जो क्वेश्चन है ये स्टूडेंट को खुद सॉल्व करना है। Question number twenty first star लगा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है to be answered by students, तो इसका आप आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में और उस पर मैं अपना फीडबैक दूँगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बाईस देखते हैं, to go scot free. To go scot free का मतलब होता है जैसे किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है और उसको वो वहाँ से बच के निकल जाए बिना किसी पनिशमेंट के, तो उसको हम बोलते हैं टू गो स्कॉट फ्री। तो इसमें डी आपका आंसर होगा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड में। ट्वेंटी थर्ड में देखते हैं at the eleventh hour. At the eleventh hour का मतलब होता है at the last possible moment, तो बी इसमें आपका आंसर होगा। पहले आप सारे आंसर ये खुद दीजिए वीडियो को पॉज करके, उसके बाद मेरे आंसर से आप मैच करें और अपना जो भी फाइनल स्कोर है वो जरूर जरूर मुझे भेजें आप, ठीक है। Question number twenty fourth, run through. Run through का मतलब होता है कि रिहर्सल करना, प्रैक्टिस करना किसी नाटक से पहले या कोई ड्रामा है जो हम स्टेज पर करते हैं उससे पहले उसकी प्रैक्टिस करना, उसको हम बोलते हैं रन थ्रू। तो यहाँ पर आपका ए आपका आंसर होगा, ठीक है। एक्यूमुलेट का मतलब इकट्ठा करना होता है, स्प्रेड का मतलब फैलाना होता है, पे हैवीली मतलब भारी कीमत चुकाना, ये इसके मतलब हैं। पच्चीस का मतलब है एट ए प्रीमियम, कोई चीज़ जब एट ए प्रीमियम होती है तो वो बहुत मुश्किल से मिलती है, ठीक है, टू डिफिकल्ट टू गेट और ऑब्टेन, तो यहाँ पर आपका आंसर होगा डी। तो ये हो गए आपके पूरे के पूरे पच्चीस क्वेश्चन। अब आप अपना स्कोर जोड़ लें और जो भी आप फाइनल स्कोर बना है, जो भी आपका फीडबैक है इस Mock Test के बारे में, वो पूरा आप मुझे डिटेल में लिख के भेजें। और जो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट है उसका भी आंसर आप मुझे लिख के जरूर जरूर इसमें भेजें, इससे आपको बहुत कॉन्फिडेंस आएगा। और इस तरह के Mock Test में SSC CHSL exam तक डेली दो या तीन डालूँगा, इससे आपका बहुत कॉन्फिडेंस आएगा। इस तरह के Mock Test आप डेली देखें आप, और इसको लाइक करें और शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ ताकि उनका भी फायदा हो, ठीक है।
और दोनों ही लैंग्वेजेस में मैं डालूँगा, हिंदी में भी है ये और अप, आ, इसको मैं अपलोड करूँगा इंग्लिश लैंग्वेज में भी। तो जो इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं जो इसको इंग्लिश में एक्सप्लेन करना समझना चाहते हैं वो भी मैं इसमें अपलोड कर दूंगा, तो उसको भी आप आराम से देख सकते हैं। और ये है एक फाइनल रिमाइंडर, यहाँ पर मैं आपको दे देता हूँ Mock Test सीरीज़, इसको आप ज़रूर लें। इसका इंडिविजुअल प्राइस 399 रुपीज़ का है, लेकिन जो कॉम्बो पैक है 699 रुपीज़ का, उसमें सारे टॉपिक वाइज टेस्ट और सेक्शनल टेस्ट ज़्यादा हैं उसमें, उसके थ्रू आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आ जाएगा और काफ़ी हद तक आपका पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी आपकी सिलेक्शन की। तो 699 वाला पैक लें और test.englishadvantage.in इस पर आप जाएँ और यहाँ से आप इसको ले सकते हैं। यहाँ पर राइट हैंड साइड में आपको अभी एक लिंक मिलेगी इस वीडियो में, 3 या 4 बार वो लिंक आएगी, उस पर क्लिक करके आप सीधे साइट पर पहुंच जाएंगे और वहां से रजिस्टर करके आप इसको ले सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये Mock Test? यदि अच्छा लगा, यूजफुल लगा तो ज़रूर इसको लाइक करें, शेयर करें अपने ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स के साथ और कमेंट करके मुझे बताएं, क्वेश्चन नंबर का आंसर भी भेजें आप ट्वेंटी फर्स्ट का। और ये यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर ज़रूर हमारे साथ जुड़ें, सब्सक्राइब करें इस चैनल को, और हम पूरा आपको प्रोवाइड करवाते हैं एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट, पूरा कंटेंट फ्री रहता है और इसकी मदद से आपको डेफिनेटली किसी भी एग्जाम में सफलता मिलेगी। तो ज़रूर हमारे साथ जुड़ें और ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इस चैनल का नाम है इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल, ठीक है। So thank you very much for watching this video and I wish you all the best for your bright future. Thank you.